जय श्री कृष्ण, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? अभी तक मैं आप लोगों के साथ प्रॉपर जो vlog है वो शेयर नहीं कर पा रही थी, बट आज पूरे तीन दिन के बाद अशुद्धि से निवृत्त होने के बाद आज मैं अपने ठाकुर जी का स्नान और श्रृंगार कर पाऊँगी। ये देखिए, ये मेरे ठाकुर जी तीन दिन से बराबर ऐसे ही बैठे हुए थे। केवल इनकी पूजा होती थी, इनको भोग अर्पित हो जाता था, मगर इनको स्नान और इनको श्रृंगार और इनका शयन जो सेवा थी वो तीन दिन के लिए बंद हो गई थी। आपको ज़रा भी अंदाज़ा नहीं है कि आज मुझे कितनी ज़्यादा खुशी हो रही है। तीन दिन से अपने ठाकुर जी से दूर रहने के कारण ना मुझे बहुत बुरा लग रहा था। वैसे तो भक्ति मन से की जा सकती है, मगर जिसमें आपको ईश्वर दिखते हों उसको आप दूर कैसे रख सकते हैं अपनी नज़रों से। तो आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। मैंने परसों एक मासिक धर्म में ठाकुर जी की सेवा कैसे करें, इस पर आप लोगों के साथ vlog भी share किया था, जिसका डिस्क्रिप्शन, जिसका लिंक आपको मेरे इस, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लोग देख सकते हैं कि तीन दिन मैंने उनकी सेवा कैसे की थी। और इधर जो है एक तीन दिन ठाकुर जी से दूर रहने के बाद ना इधर मेरे साथ एक समस्या भी खड़ी हो गई थी। मेरा जो channel है यूट्यूब channel जीमेल, किसी ने hack कर लिया था। एक्चुअली किसी रशियन पर्सन ने जो है इसको hack किया था। आप सोच रहे होंगे मुझे कैसे पता कि मैंने hack की, कि, कि वो hack ही हुआ था। दरअसल जीमेल पर जब कोई एंट्री करने की कोशिश करता है तो जीमेल पे वार्निंग आ जाती है, तो उसमें भी आई। लेकिन मुझे पता कैसे चला कि पूरी तरीके से hack हो चुका है, वो हुआ ये कि जिस दिन मैंने लास्ट टाइम जो vlog अपलोड किया था एकादशी से रिलेटेड, तो उसमें सुबह आठ बजे मैंने क्या देखा कि मेरे जो यूट्यूब channel है उसके वीडियोस कंटेंट में किसी ने अपना वीडियो अपलोड कर दिया है जो कि हैकिंग से रिलेटेड था। मैं देखते ही समझ गई मेरा channel hack हो चुका है और मैंने तुरंत उस वीडियो को पहले डिलीट किया, क्योंकि अगर वो आप लोग देख लेते तो आप लोग पता नहीं क्या सोचते। फिर उसके बाद मुझे लगा, मुझे पूरे दिन टेंशन बनी रही कि इतनी मेहनत की मैंने, रात दिन एक करके वीडियोस बनाए। एक वीडियो बनाने में आपको पता है कितनी मेहनत लगती है। आप सिर्फ शूट नहीं करते हो, बल्कि शूट करना, कंटेंट सोचना, उसकी एडिटिंग करना और फिर उसके बाद आप सबके साथ share करना, उसमें मतलब रात रात भी लग जाती है कभी कभी। आप खाना पीना भी भूल जाते हो। तो मुझे बहुत दुख हुआ इस बात को लेकर कि जैसे नहीं बहुत सारी मेहनत करने के बाद कोई आपकी मेहनत पर पानी फेर दे तो बुरा लगता है ना। तो वैसे ही मुझे भी उस टाइम बहुत ज़्यादा टेंशन हो गई और मेरा समझ लीजिए तबीयत ऑलरेडी गड़बड़ हो गई कि इतनी मेहनत करने के बाद आप लोगों का जब प्यार मिलने लगा था तो किसी ने आके उसमें कोई ना कोई प्रॉब्लम क्रिएट कर दी। फिर उसके बाद मेरे पास जीमेल का follow up procedure, security procedure follow up email आया, तो मैंने उसको सिक्योर किया। पासवर्ड तो खैर मैंने उसी टाइम चेंज कर दिया था, मगर फिर दूसरे प्रोसीजर भी किए जो जीमेल गूगल वालों ने खुद ही करवाए, तो उससे मेरा जो channel है वो सिक्योर हुआ। उसी में मुझे पता चला कि किसी रशियन विंडो साइट से जो है मेरा channel hack हुआ है। मुझे लगा कि चलो अब ठीक है सब, बट प्रॉब्लम तब आई जब मैंने दूसरा vlog अपना बहुत ही मन मार के कि पता नहीं hack हो चुका है, पता नहीं कोई फ़ायदा है कि नहीं फ़ायदा है, मैंने एक वीडियो आपके साथ share किया मासिक धर्म से रिलेटेड और कुछ शॉर्ट्स वीडियोज़ भी share किए। फिर उसके बाद क्या हुआ कि उसी रात को मैं क्या देखती हूँ कि मेरे मेरे सब्सक्रिप्शन लिस्ट में एक अनवांटेड channel सब्सक्राइब्ड था। जब मैंने उसको खोल के देखा तो वो दूसरी भाषा में था, वो भी रशिया का ही था और उसमें आप इमेजिन नहीं करेंगे, उसमें सिर्फ एक वीडियो पड़ा था और उस बंदे के तेरह लाख सब्सक्राइबर्स थे। तो मैं समझ गई कि जिस एक वीडियो में भी व्यूज़ सिर्फ 800 थे, तो मैं समझ गई कि इतने कम व्यूज़ में इतने सारे सब्सक्राइबर्स, यही हैकर है और कोई नहीं हो सकता। तो उसको मैंने अनसब्सक्राइब किया, मगर यूट्यूब ने उसमें कोई ब्लॉकिंग का कोई ऑप्शन नहीं दे रखा था, रिपोर्टिंग का ऑप्शन था, बट मैं जानती हूँ यूट्यूब पर रिपोर्ट करने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि यूट्यूब की कम्युनिटी गाइडलाइन सिर्फ उन पे लागू होती है जिनको उन्हें पैसा देना हो होता है, जैसे कि जिनका channel मोनेटाइज होता है। वरना अगर रिपोर्ट करने से कोई फ़ायदा होता तो जो इतने सारे ट्रोलर्स गंदे गंदे कमेंट्स करते हैं दूसरों के और सबके यूट्यूब channel पर, वीडियोज़ पर, और जो इतनी वाहियात वीडियोज़ अपलोड करते हैं, सबसे पहले यूट्यूब उन्हें बैन करता। पर मैं जानती थी रिपोर्ट करने का कोई फ़ायदा नहीं, तो मुझे उसको सिर्फ अनसब्सक्राइब करना पड़ा। अभी भी मुझे नहीं पता है कि मेरा channel सेफ़ है या नहीं सेफ़ है, पर फिर भी कोशिश कर रही हूँ, क्योंकि जब हम मजबूर होते हैं तो हमारे पास कोशिश करने के अलावा कोई ऑप्शन बचता ही नहीं है। तो अभी क्योंकि इधर मैं पूजा कर नहीं सकती थी प्रभु की, उनको छू नहीं सकती थी, तो आज तीन दिन बाद मुझे उनका श्रृंगार करने का मौका मिला, तो ये मौका मैं कैसे छोड़ सकती थी।
जो कृष्ण भगवान की मर्ज़ी होगी वही मुझे एक्सेप्टेबल होगा, क्योंकि मुझे उन पर पूरा विश्वास है। अभी तक उन्होंने ही संभाला है तो आगे भी अब वही संभालेंगे। तो देखिए मेरे लाला जो है दोनों कितने सुंदर लग रहे हैं। आज मैंने इतने दिनों बाद अपने गोपाल का, अपने गोविंद का श्रृंगार किया है, तो देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं आज। इनके दर्शन कर लीजिए आप सब भी, और अपना ध्यान ज़रूर रखिए, अपना ध्यान रखिए, अपना ठाकुर जी का ध्यान रखिए। हरे कृष्णा।